नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा इंक्लूसिव एजुकेशन। जब भी आप कोई टर्म स्टेम पढ़ते हो, ये ऊपर वाली लाइन जिसको क्वेश्चन बोलते हैं उसको स्टेम बोलते हैं, S T E M. Even ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि इस पार्ट को क्या कहते हैं। तो उसकी मेजर जो फ्रेज है जिसमें क्वेश्चन छुपा हुआ है उसको अंडरलाइन आप करते हो। इमीडिएट आफ्टर आप उसको सोचते हो कि इंक्लूसिव एजुकेशन क्या है और वो क्या होनी चाहिए, जो आपने तैयारी की है उसका एक क्रक्स एसेंशियल निचोड़ निकाल रखा है। यहां मैं निचोड़ बताता हूं कि वो क्या है। इंक्लूसिव एजुकेशन सिंपल शब्दों में वेलकम टू ऑल। हाँ, तो ये वेलकम कहां से होना चाहिए? एक है फिजिकल आपने शामिल कर लिया बच्चे को क्लास में, स्कूल में, हर बच्चे को। दूसरा है दिल से कर लिया, मतलब बच्चा फील कर रहा है कि यार मैं इस स्कूल का पार्ट हूं, उस हद तक इंक्लूसिव एजुकेशन जाती है। मैंने आपको सेंट्रल आइडिया दे दिया है। इंप्लाइज मीनिंग पूछा है, economically weaker section quota made be available only, only. ये मैं वो आपको इंडिकेशन दूंगा जो वर्ड या फ्रेज जनरली उस ऑप्शन को वीक कर देता है। यहां मैंने, मैंने जब ये क्वेश्चन पढ़ा तो जब ओनली या ऑलवेज लिखा होता है वो उस ऑप्शन को वीक कर देता है। सिर्फ गवर्नमेंट स्कूल में, यहां क्या है कि वेलकम टू ऑल, तो यहां लिखा है कि ओनली गवर्नमेंट स्कूल में। आप देखना है कि ठीक कौन सा है। सेकंड ऑप्शन है students with disabilities should be placed in special school. It means ये जो इंक्लूसिव स्कूल है, हाँ, इसके अलावा इनको सेपरेट कर दिया जाए जो स्पेशल स्कूल हैं, जैसे ईशान को मान ली, मान लीजिए जो तारे जमीन पर है, उसको एक तो था बोर्डिंग स्कूल, एक स्पेशल स्कूल है कि जहां डिसलेक्सिया के, लर्निंग डिसेबिलिटी के ऐसे बच्चे हैं उनको ही पढ़ाया जाता है, है ना। तो इंक्लूसिव एजुकेशन के साथ ये इंक्लूजन ऐड होती है, इससे कि नहीं सेपरेशन होती है, ये आपने सोचना है। Only English be taught in government schools, देख लीजिए, all children irrespective to their abilities be provided quality education. Yes, polling start होने लगी है, आपने आंसर देना है कौन सा राइट है। मैंने एक्सप्लेनेशन वैसे दे दी है, याद रखना है कि यस पोलिंग के इंक्लूसिव एजुकेशन मतलब है इंक्लूड करना सभी को। आप अपने घर की भी एग्जाम्पल ले सकते हो, क्या आपके घर का मेंबर जहां आप फील करते हो कि आप घर के पार्ट हो, जान हो, इक्वालिटी को एक्सपीरियंस करते हो? तो अगर है तो you are included in home. Otherwise अगर दादी को, नानी को, बुजुर्ग को कोई कम पूछता है, इट मीन्स वो एक्सक्लूडेड है, फिजिकली बेशक इंक्लूडेड है। यहाँ पर आपने आंसर दिया ए भी दे रहे हैं कि इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन। यहाँ पर थोड़ी सी क्वेश्चनिंग कर लूं कि इन्होंने ये क्यों सोचा, ए वाले जो हैं थोड़ा सा बता दे जल्दी से। यस, मैंने देख लिया आंसर, फिफ्टी फोर परसेंट ने ये दिया है। यस प्लीज जल्दी बताएं। राजेश, जिस, जिन्होंने ए ऑप्ट किया है उनकी थिंकिंग को थोड़ा करेक्ट करने लगा हूं। वो शायद ये सोच रहे हैं कि इनको रिजर्वेशन होनी चाहिए, लेकिन आप बड़ा सोचो कि वो सिर्फ गवर्नमेंट में ही होनी चाहिए, प्राइवेट स्कूल में उनका कोटा नहीं होना चाहिए। और आप आरटीई एक्ट की वो बात नहीं, शायद आपको पता कि 25% रिजर्वेशन तो इनको प्राइवेट स्कूल में मिल चुकी है। ये तीन चार क्वेश्चन के आंसर हो गए हैं, तो दैट इज वाई ये, ये गलत है। प्राइवेट में भी होनी चाहिए और हो चुकी है। इंप्लीमेंट कितनी हो रही है ये नहीं मैं जानता, मतलब वो वहां गड़बड़ है। Students with disability should be placed in special, it mean separate कर दें उनको, उनको सेपरेट लेबल लग जाएगा। लेबलिंग नहीं करनी, अलग नहीं करना। बेशक दादी जी कितने भी डिपेंडेंट है, दादी जी, अ, कितने भी बेड पर हैं, उनका कितनी सेवा करनी पड़ती है, उनको वृद्ध आश्रम में छोड़ देना चाहिए, ये बात है इतनी सी। अ, नेक्स्ट है, तो राइट आंसर ये है कि ऑल चिल्ड्रन इंक्लूड होने चाहिए, ये मतलब है, है ना। तो ये तो डिस्करेज्ड है पहले ही, ओनली इंग्लिश नहीं चाहिए। तो मैंने हिंट दिया था कि जहां पर ओनली वर्ड आता है वहां सोचना ज्यादा करो कि ये, अ, ऑप्शन गलत होने की संभावना, अ, ज्यादा है। आगे चलते हैं, अ, नेक्स्ट क्वेश्चन है, एजर्शन है, एक कथन है। कथन क्या है? While teaching a teacher should use a variety of ways to represent the context of teaching. यहां एक बात मैं कर दूं कि ये देखो फिर सोशल कंस्ट्रक्टिविज्म या कंस्ट्रक्टिविज्म से ली गई है, दो वर्ड मैंने निकाले जब भी मैंने, क्योंकि कंस्ट्रक्टिविज्म मेरे अंदर भरा पड़ा है। अ, ये रहा वैरायटी ऑफ वेज होने चाहिए, दूसरा है context, different methods of teaching, आप सिंपली इसको कर लो। अ, दूसरा है, अ, कि कंटेक्स्ट जो है, सिचुएशन जो है वो ज्यादा रियलिस्टिक होनी चाहिए। तो ये करने के लिए, अ, ये है कथन। रीजन है कि ऐसा क्यों करना चाहिए, हमें वैरायटी ऑफ मेथड क्यों अपनाने चाहिए। रीजन है teacher need to adapt adapts their pedagogy mean teaching to suit the diverse needs of लर्नर। इसको सॉल्व करने की एक स्ट्रेटजी बताता हूँ। उल्टा चलना, ये रीजन है ना, ये अजर्शन है। पहले इसके बारे में सोचो कि कारण अगर ये है तो उसका संबंध इससे है, इफेक्ट ये होगा। मान लीजिए यहाँ पर मैं लेके चल रहा हूँ, ये रहा कि डाइवर्स नीड, डाइवर्स नीड्स, उनकी एग्जांपल मैं लेने लगा हूँ वाक की, वी ए के। मान लीजिए आपके क्लास में होता है ऐसे, अप्लाई नहीं हो रहा, कुछ बच्चे हैं तीस परसेंट जो विजुअली, विजुअल मोड, मतलब उनको डायाग्राम से, ब्लैक बोर्ड से, इमेजेस से देख के जल्दी समझ आता है। दूसरे है ऑडिटरी है, इतना आधा लिखा है, उनको ज्यादा सुन के बात करके समझ आता है, डिस्कशन करके, एक्सप्लेन करके, अपनी बात शेयर करके, उनको ऐसे ज्यादा शेयर होता है। तीसरे किनेस्थेटिक है, किनेस्थेटिक इंटेलिजेंस भी होगा, इनको डूइंग से काम करके, कोई भी काम है वो डूइंग एक्शन में जब करते हैं तो उनको समझ आता है। तो ये डाइवर्स नीड है, ये आ, रीजन दिया गया था। अच्छा, ये सचमुच में होता है, ये रियलिटी है। इट में रीजन सच्चा है कि हर क्लासरूम के, वर्ल्ड के किसी भी क्लासरूम में बच्चे की नीड्स डिफरेंट है एक दूसरे से। तो एग्जाम्पल और भी ली जा सकती है। अगर डिफरेंट नीड है, अगर इनको विजुअली ज्यादा जल्दी समझ आता है, इनको सुन के ज्यादा आता है, इनको डूइंग से आता है, तो मैं अपना लेसन प्लान करने लगा हूं, मैंने पेडागॉजी है ना प्लान करनी है, तो मैं इनके लिए अलग थोड़ी एक्सरसाइज नहीं रखूँगा। मतलब मैं चार्ट, मैं मॉडल, मैं पिक्चर्स, मैं आ, फिल्म, ये देखने वाली चीजें ना, सभी सभी लिख नहीं सकता, आ, तो मैं इनकी नीड के लिए ऐसी प्लानिंग करूँगा। ऑडिटरी के लिए मैं डिस्कशन है ना, क्वेश्चन आंसर, एक्सप्लेनेशन है ना, ब्रीफ स्टोरी या इवेंट शेयर करना, शेयर करना, तो इनके लिए भी रखूँगा। और किनेस्थेटिक मैं कोई डूइंग करने वाली एक्सरसाइज भी रखूँगा। तो ये हो गया, अगर डाइवर्स नीड है रीजन, तो डाइवर्स पेडागॉजिकल वेज होंगे। ये कंस्ट्रक्टिविज्म का सेंट्रल या बेस है, इसको ऐड कर लिया जाए। तो आप अब बताइए, यस, वैसे आप अब इसमें से देखिए कि वैसे आंसर मैंने दे दिया है, फिर भी आप अगर पोलिंग करनी है तो कर लें कि ये सच है रीजन भी और जो है वैरायटी ऑफ वे होने चाहिए। अच्छा, इसको आप किसी और पेडागॉजिकल क्वेश्चन या टीचिंग एप्टीट्यूड क्वेश्चन को सॉल्व करने का बेस भी बना सकते हो। आगे चल रहा हूँ जहाँ इसका राइट आंसर है बोथ ए, Assertion and reason are true and R is correct to explain A, बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट है a child is facing regular difficulty in writing. अब मैं सेंट्रल आइडिया को अंडरलाइन कर रहा हूं, यहां आ गया कि राइटिंग की बात उन्होंने की है, कलर चेंज कर लेना चाहिए, कर लेना चाहिए, क्यों नहीं करना चाहिए, राइटिंग को मैंने कर लिया है ये।
सर सिक्सटीन का, सेवनटीन का, सॉरी आंसर सेवनटीन का आंसर
और शी, यस बता दिया मैंने ए के एजर्शन भी ठीक है, रीजन भी ठीक है और उसको एक्सप्लेन किया जा रहा है, ए बताया मैंने, मैंने अंडरलाइन किया, ठीक है।
ठीक।
हाँ, आ, आ, उसकी एक्सप्लेनेशन थी, चलो बात हो गई है कि डाइवर्स नीड है तो डाइवर्स टीचिंग होगी। She also experience a challenge in formation of alphabet, spacing of words. These characteristics hints towards which of the learning disability? Uh, Ishan, Ishan,
Sir इसका आंसर बी है ना, जो आप क्वेश्चन पूछ रहे हो?
इसका हाँ बी है, आपको कैसे पता, बताओ जल्दी।
सर ये पढ़ा हुआ है हमने <laughs> बुक में,
सर पिछली बार भी तो पढ़ाया था हमने।
हाँ हाँ, कब पढ़ाया, कब कब?
सर जब हमने एग्जाम दिए थे तब।
एग्जाम दिए थे ना अभी जो सेकंड सेमेस्टर के, तब।
हाँ शाबाश, this is known as transfer of learning. अब ये देखना, मैं एक नुक्ता बताता हूं आपको, ए, ए, इनको पता चल गया है कि राइट आंसर क्या है, लेकिन इससे चार और सवाल या आठ और सवाल ऐसे कोई आते हैं आप सॉल्व कर सकोगे। अ, ये बात याद रखना, ग्राफिया को मैं कैसे याद रखता हूं, ग्राफ, ग्राफ हमेशा बनाया जा, ऐसे राइट किया जाता है, इसलिए dysgraphia is related with writing disability, ठीक है। कैलकुलिया कैलकुलेशन से जोड़ लीजिए, calculation one two three, it means mathematical arithmetical disability. और डिसलेक्सिया आप ईशान को याद रखिए, uh, उसको क्या थी, वैसे उसमें बाकी सिम्टम भी थे, वो थी रीडिंग डिसेबिलिटी। तो ये चार जो हैं इसकी टाइप्स, सब टाइप्स, उनको याद रखने के लिए एसोसिएशन कर रहा हूं। अच्छा, चौथी जो यहां पर है वो डिसेबिलिटी नहीं है, एक्चुअली में डिसऑर्डर है एक, अटेंशन याद रखना है। ऐसा बच्चा क्या करता है, वो कहीं भी एक जगह अटेंड किसी टीचर को, ब्लैक बोर्ड को, किसी कोई कोई लेक्चर दे रहा है, वो जल्दी ज्यादा देर तक कभी भी अटेंड नहीं कर पाएंगे, है ना। दूसरा एक्टिविटी, एक्टिविटी वो आ, हमेशा नॉर्मल से ज्यादा कभी जंप लगाएंगे, इधर चल जाएंगे, यहां वहां नहीं बैठेंगे, यहां बैठेंगे, यहां बैठेंगे, यार ये टिक के बैठता ही नहीं है। इट मींस प्रोबेबिलिटी है वो बच्चे की हाइपर एक्टिविटी होने की। तीसरा आई, इसको आई को घसीट लीजिए, डिफिसिट सिट सिट, इसका आई से लिख लीजिए इंपल्सिव बिहेवियर। इंपल्सिव बिहेवियर क्या होता है? रिएक्ट, रिएक्ट विदाउट थिंकिंग। ध्यान से सुनना, ध्यान से सुन लेना मैंने ये क्यों लिखा है। एक तो एक डिसऑर्डर है, दूसरा हम सभी में इंपल्सिव बिहेवियर होता है। जो आपको, आप गुस्से की एग्जांपल लो, किसी ने कुछ कहा एकदम आपने ऐसे रिएक्ट कर दिया, बाद में पछताए भी, वो आपका इंपल्सिव बिहेवियर है। जब हम सोशलाइजेशन पढ़ेंगे, सोशलाइजेशन, उसका सेंट्रल आइडिया बताऊंगा मैं। सेंट्रल आइडिया इतना कुछ पढ़ा, सेंट्रल आइडिया क्या मिला कि इंपल्सिव बिहेवियर को स्टेबल करना है अकॉर्डिंग टू सोशल नॉर्म, तो उसको चेंज करना है, वो सोशलाइजेशन है। तो it means इनको सोशलाइज करना भी सबसे बड़ी प्रॉब्लम होगी इन बच्चों की। यहाँ तक तो क्वेश्चन पूछना है पूछ लीजिए, आगे चल रहा हूं मैं। कोई क्वेश्चन पूछना है जल्दी पूछिए। यस,
सर सी पार्ट वाला एक बार बता दो।
सी वाला कैलकुलिया,
हाँ जी।
हाँ कैलकुलिया कैलकुलेशन, वो बच्चा जिसको तीन, ईशान को पूछा जाता है कि तीन, उसको क्वेश्चन एक आता है तीन जमा कितने आते हैं, तीन गुना पता नहीं दो, वो इमेजिनेशन में जाता है ऐसे कार्टून, वो थिंकिंग को डिपिक्ट करते हैं, वहां बाद में लिख देता है नौ। इट मींस डिस्कैलकुलिया वाले लर्नर कोई भी कैलकुलेशन करने में प्रॉब्लम फेस करते हैं। प्रॉब्लम का मतलब है ये नहीं कि हंड्रेड परसेंट ही वो गलत करेंगे, हाँ बहुत ज्यादा गलतियां उनकी, बहुत ज्यादा कैलकुलेशन में जमा, जो डिवीजन है, जो अर्थमेटिक बेसिक स्किल्स हैं, उनमें बहुत पुअर होंगे। उनमें उनकी ब्रेन की प्रॉब्लम नहीं होगी, उनमें उनकी न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम होगी। यहां पर नहीं, लर्निंग डिसेबल्ड जब करेंगे वहां पर बात करेंगे। ये हो गया कैलकुलिया मीन कैलकुलेशन की प्रॉब्लम। कोई आ, और आगे चलें, आगे पोलिंग करूंगा। To cater the individual differences very important. ये यूनिवर्सल प्रिंसिपल है एजुकेशनल साइकोलॉजी का, साइकोलॉजी का एजम्पशन है कि ऑल इंडिविजुअल्स आर डिफरेंट, तो क्लास में भी डिफरेंट है सारे। ये हो गया individual difference. Among students a teacher should use, number एक, ये है सेंट्रल आइडिया। अगर इंडिविजुअल डिफरेंस नहीं याद रहता तो अभी वाक की एग्जांपल दे के आया हूं, वी ए के, वो बहुत ज्यादा प्रॉब्लम सॉल्व करेगी। यही रखना कि यार कुछ को विजन से ज्यादा, अच्छा आप अपने बच्चों पर या अपने घर में छोटे बच्चे हैं, अपने स्टूडेंट्स पर सच में ये अप्लाई कर सकते हो। तो इंडिविजुअल डिफरेंस के कॉमन एग्जांपल मैं बार बार ये यूज करूंगा। तो आप इनके लिए स्टैंडर्डाइज्ड इंस्ट्रक्शन मीन सभी के लिए यूनिफॉर्म, सभी के लिए same same instruction teaching method use करेगा। मान लीजिए सभी को लेक्चर से जहाँ सभी को डिस्कशन से, जहाँ सभी को विजुअल एड से एक मेथड ही अपनाओगे, ऐसा करोगे, और यूनिफॉर्म वे ऑफ असेसमेंट सभी का, मान लीजिए आप टेस्ट लोगे, एक टेस्ट रख दिया, जैसे हमारे स्कूलों में चलता है, नॉर्मली लेक्चर या एक्सप्लेनेशन बाय टीचर और एक टेस्ट रख दिया जाता है और उसकी जो है जो है फीडबैक दे दी जाती है, यही होता है। यूज ऑफ वैरायटी, मुझे सबसे अच्छा शब्द मिल गया, मैंने जल्दी से ढूंढ लिया, मुझे पता है वैरायटी कंस्ट्रक्टिविज्म प्रमोट करता है। Variety of pedagogical approaches and mean of assessment, variety की टीचिंग और वैरायटी के डिफरेंट डिफरेंट असेसमेंट। इसकी एग्जांपल देता हूं, तारे जमी पर आमिर खान उनको कहते हैं कि यार इनको मेमोरी की प्रॉब्लम नहीं है, इंटेलिजेंट की प्रॉब्लम नहीं है। जब मैंने इसको बल्ब ऑन करने के लिए कहा तो इसने एकदम बता दिया कि Edison is the father of, है ना। तो दैट इज वाई सिर्फ एक है कि यार यही वो लिख के एग्जाम देते हैं ना, इससे बोल के पूछ लो यार, ऑरल टेस्ट दे दो तो ये मार्क्स ले लेगा। तो वहां क्या हो गया, उसने सुजेस्ट किया असेसमेंट उसकी डिफरेंट से हो जाए, ये बात बोल रहे हैं। ओके, नेक्स्ट है use of uniform, same pedagogy to ensure memorisation, weak point, ये नेगेटिव लिख दिया, इसको मैंने ऐसे ऐसे कर दिया। मेमोराइजेशन को डिस्करेज किया जा रहा है टोटल कंस्ट्रक्टिविज्म में, सोशल कंस्ट्रक्टिविज्म में। तो यहां पर मैंने एकदम से कांटा लगाया। और फोकस ऑन सम्मेटिव असेसमेंट, ये भी कांटा लग रहा है क्योंकि फॉर्मेटिव, सॉरी जो अपनी है कंस्ट्रक्टिविज्म है वो फॉर फॉर्मेटिव असेसमेंट पर जोर दे रहा है। फॉर्मेटिव असेसमेंट को और क्या कहते हैं, learning for sorry assessment for learning, ये फॉर फॉर्मेटिव बनता है, इसको गुड मानते हैं। ये इतने हिंट हो गए, इतना कुछ याद रखने के लिए। नेक्स्ट डी है इंक्रीज द नंबर ऑफ, इसका आपने आंसर देना है, मैंने इतना कुछ बता दिया। Increase the number of paper pencil test, आपका मैंने एक मान लीजिए थ्योरी पियाजे की पढ़ाई, उसके बाद मैं कह रहा हूं कि बेटा कल आपका टेस्ट होगा, पेपर दे दिया, पेन दे दिया, आप लिख रहे हो, ये आपके पेपर पेंसिल टेस्ट ही चलते हैं। तीन घंटे में आप क्या करते हो, सारा इंडिया तीन घंटे में क्या करता है, लिखी जाओ लिखी जाओ, पॉइंट पॉइंट लिखी जाओ, डेफिनेशन, क्रैमिंग, उल्टियां करते रहो ऐसे इस paper pencil to focus on recall. और मुझे सबसे जो बुरा शब्द मिल गया फिर कि मेमोरी पर सिर्फ जोर दिया, रिकॉल और मेमोराइजेशन यहां पर मैंने उड़ा दिया, ये बिल्कुल सिमिलर है। एक जने ने शायद दो जनों ने ए और सी चुना है, यहां पर नहीं, आ, मतलब उनको बता देता हूं, इसलिए हमने ये वाला चुना है क्योंकि वैरायटी ऑफ पेडागॉजिकल ये कंस्ट्रक्टिविस्ट अप्रोच है और मींस ऑफ असेसमेंट भी वैरायटी के ही होने चाहिए, एक तरह के नहीं होने चाहिए, जैसे ईशान की मैंने एग्जांपल दी है। आगे चलते हैं, आ, कितना हो टाइम में धीरे तो नहीं चल रहा। Which of the following is an essential characteristics of creativity एक बात और। कंस्ट्रक्टिविज्म क्रिएटिव थिंकिंग डेवलप करने पर ज़ोर देता है कन्वर्जेंट थिंकिंग पर नहीं। इसलिए क्रिएटिव जो ऑप्शन क्रिएटिविटी से रिलेटेड है, वो उसको चूज़ करना है जब स्टेम पॉजिटिव है है ना? तो यहाँ पर है कि क्रिएटिविटी कैसे डेवलप होती है? क्या ये डाइवर्जेंट थिंकिंग से होती है? इंपल्सिवनेस से होती है? अभी बताया मैंने इंपल्सिव बिहेवियर एकदम रिएक्ट करना react without thinking without thinking ये मेरे ख्याल से ज़रूरत नहीं पता है। सेंट्रेशन सेंट्रेशन मीन यहाँ बताऊँगा सेंट्रेशन के सेंटर मीन एक, दो, तीन चीज़ें हैं। आप सिर्फ़ एक पर ही अटेंड एक को ही कर रहे हो, एक को ही फोकस कर रहे हो। एक को सेंटर बना रखा है, ठीक? इसको सेंट्रेशन थॉट कहते हैं। कन्वर्जेंट आपने सारी एनर्जी लगा दी बेस्ट आंसर बेस्ट आंसर को ढूँढने में। अब दो क्वेश्चन पूछने लगा हूँ मैं, ठीक? तो आपने जवाब उसके आंसर को बताना है कि कन्वर्जेंट किसमें यूज़ हो रही है, डाइवर्जेंट किसमें हो रही है। फ़र्स्ट क्वेश्चन है आ, हमारे सॉरी national education policy किस दिन पार्लियामेंट में पास हुई? अब आप वो दिन मुझे बताना है, ठीक है? बताना नहीं है। जब आप इसका आंसर सोच रहे हो तो आप एक पॉइंट की तरफ़ आपकी सारी एनर्जी लगी हुई है, ऐसे सारे माइंड की। National education policy क्या पढ़ा था, कहाँ पढ़ा था, कहाँ सुना था, सर के सारी एनर्जी एक पॉइंट बेस्ट आंसर ढूँढने में लगी हुई है। अच्छा दूसरा क्वेश्चन अगर ऐसा है तो आ, दूसरा, एक गुलाब के फूल के क्या क्या ऐसे प्रयोग हो सकते हैं जो आपने सुने नहीं है अब अभी तक? आ, आप कहते हो कि यार उसकी ऐसे मल्लम बन सकती है, यार उसको ऐसे जो है गले में यूज़ किया जा सकता है, what ever different use आप सोचते हो। इसमें बताओ दोनों example A, example A, example B, इन दोनों में से कन्वर्जेंट थिंकिंग को आप डिफरेंट डिफरेंट रिस्पॉन्स ढूंढ रहे हो या एक ही रिस्पॉन्स ढूंढ रहे हो? जब एक ही रिस्पॉन्स ढूंढ रहे हो तो वो कन्वर्जेंट थिंकिंग हो गई। आपके ये जो जितने भी एमसीक्यू हैं ये कन्वर्जेंट थिंकिंग पर बेस्ड हैं सारे, और अगर ओपन एंडेड जब क्वेश्चन ऐसा पूछा जाता है तो वो डाइवर्जेंट थिंकिंग को भी असेस करता है। 90 परसेंट, एटी नाइन परसेंट का ठीक है, यस गुड, ये आपको मिल गया गुड, ठीक है।
कन्वर्जेंट और सेंट्रेशन का एक ही मतलब है कि बेस्ट आंसर ढूंढना। जब भी आप बेस्ट ढूंढ रहे हो तो आप क्रिएटिविटी डेवलप नहीं कर सकते। कलाम साहब की स्टोरी है, यहाँ सुना नहीं सकता, बड़ी प्यारी स्टोरी है, लेकिन यहाँ टाइम नहीं है। Young children construct knowledge and make meanings through. अब अगर आपको इसका मीनिंग नहीं पता तो आपको पूछना होगा, नहीं तो क्योंकि जब कंस्ट्रक्टिविज्म पढ़ रहे हैं तो कंस्ट्रक्ट नॉलेज और मेकिंग मीनिंग का मतलब पता होना चाहिए। एक एग्जांपल दे देता हूं। एक बच्चा है, छोटा बच्चा है, आपने देखा है कभी कि वो कोई कोई भी चीज है, ए, तीन चार पांच आठ आठ महीने का है, तो वो कोई भी चीज उठाता है अपने मुंह में डाल लेता है। तो क्या इससे उसने उस ऑब्जेक्ट में, मान लीजिए बॉल को उसने मुंह में डाल लिया, थोड़ा आ किया, तो क्या उसके अंदर कोई इंफॉर्मेशन गई? यहां आंसर नहीं पूछूंगा, यस गई, कि उसको पता लगा कि टेस्ट क्या है यार इसका। तो यहां पर उस बॉल को टच किया, मोबाइल को मुंह में डाल दिया, है ना, किसी चीज को उठा के, आटे को उठा के मुंह में डाल दिया, तो उसने तीन चीजों को आज यार अकेले ही टेस्ट कर लिया और उनके टेस्ट का पता चल गया कि यार ये चीज अच्छी है, ये मुझे अच्छी नहीं लगती वगैरह। तो वो जो उसने खुद बनाया है, that is construction of knowledge. Okay, उसने मीनिंग बना लिए कि यार ये ये चीज बहुत खट्टी है, कौड़ी है, मेरे टेस्ट से नहीं मिलती, तो उसके इंडिविजुअल मीनिंग है, यहां पर और कोई नहीं आया। तो ये कैसे होता है? क्या एक्टिव एक्सप्लोरेशन से होता है? एक्सप्लोरेशन मतलब आप खोज कर रहे हो, खोज, हिंदी गलत हो सकती है। प्ले, जब बच्चे खेलते हैं, घर घर खेलते हैं, तब ऐसे मीनिंग बनाते हैं नए नए। Active on material experimentation, experimenting, कि कोई मटेरियल है, कोई पांच छह टुकड़े हैं, उनको रख के देख रहे हैं, दूसरे को ऊपर रख के देख रहे हैं, तीसरे को ऊपर रख के देख रहे हैं, किसी को अपने को किसी में अंदर में बंद कर लेते हैं, हर चीज के साथ एक्सपेरिमेंट करके देख रहे हैं कि यार ये किया है, इससे मुझे मजा आता है, अच्छा लगता है, ऐसे। Interaction with peers and adults, क्या आप टीचर से, अपने दोस्तों से, मम्मी पापा से बात करके कोई मीनिंग बनाते हो अंदर कि लाइफ ऐसी है, दुख ऐसा है, सुख ऐसा है, जहाँ लाइफ में करना क्या है, छोटी छोटी बातों का भी कि जन्म कैसे होता है वगैरह वगैरह, ऐसे बनता है। तो आपने चुनने हैं कौन सा इसमें राइट आंसर है। क्या फर्स्ट फर्स्ट और थर्ड है, फर्स्ट थर्ड और फोर्थ है, फर्स्ट सेकंड और थर्ड है, first second third and fourth, सभी हैं। सेवेंटी परसेंट के करीब कह रहे हैं कि सभी। और मैं बताऊं, एक मिनट इसको उड़ाता हूं, आपको एक हैरानी वाली बात बताता हूं जो मैंने कल भी बताई थी, इसको उड़ा दिया, फिर दोबारा लिखने लगा हूं। एक्टिव एक्सप्लोरेशन, ये सेंट्रल आइडिया पता किसका है? ये आगे के क्वेश्चन आ सकते हैं, पियाजे का।
अच्छा, प्ले, प्ले को इंपॉर्टेंस किसने दी? वाइगोत्स्की ने। कहता प्ले से कॉग्निटिव एंड सोशल डेवलपमेंट होती है, मीनिंग बनते हैं उससे। अच्छा, वो वेस्ट नहीं खेल रहे, बहुत कुछ लर्न कर रहे हैं। वाइगोत्स्की ने क्या कहा? The most important social rule वो लर्न कर रहे हैं, उनकी सोशलाइजेशन हो रही है। जो उसने टीचर को करते हुए देखा, मम्मी को करते हुए, वो घर घर जब खेल रहे हैं अप्लाई कर रहे हैं उनको, कहते लर्न कर रहे हैं। Active on material and experimentation, पियाजे, पियाजे ने ये कहा। Okay, interaction with peer and adults, the best idea अब तक कंस्ट्रक्टिविज्म का, सोशल का, वाइगोत्स्की। इट मींस जब भी एक शब्द आता है वो मैं बता सकता हूं कि यहां कहां से आया है। ते, तो आपने ऐसी एक्सरसाइज करनी है कि एक शब्द से पता चला जाए ये कंस्ट्रक्टिविज्म सुजेस्ट करता है। दैट इज वाई ये सारी चीजें कंस्ट्रक्टिविज्म सुजेस्ट करता है। करते हैं to help the children memorise. अब ये देख लीजिए मेमोराइज, इसको अंडर किया। द फोन नंबर, ठीक है, इट मींस ये ब्रेन है, ये हो गया nine eight seven to nine, ये, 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 ये नंबर हो गया। तो ये नंबर याद कराना है, कैसे करवाऊं यार, मैं अपने बच्चे को कैसे करवाऊं? Teacher suggest student to divide digit, कि यार वो कह रहा है कि यार नाइन एट इसको अलग कर लो, सेवन टू नाइन इसको अलग कर लो, सेवन एट नाइन इसको अलग कर लो, ऐसे ना टुकड़े बना लो फोन के। पूरा इसलिए नहीं लिखा कि यूट्यूब वाले कहते हैं कि आप क्रिमिनल हो, ऐसे नंबर किसी का दे रहे हो। <laughs> तो ये जो टुकड़े कर लिए ना, ये उसने मेथड सुजेस्ट किया कि बेटा ऐसे फोन नंबर याद कर लो, ये स्ट्रेटजी अप्लाई करने वाली है। आपका जो इंडियन एजुकेशन सिस्टम है, आपका, मेरा नहीं है, क्योंकि उसमें अगर अच्छे मार्क्स लेने हैं तो ये स्ट्रेटजीज मैं बताता हूं कौन सी है, उनको अप्लाई करना जरूरी होगा। तो ऐसे चार स्मॉलर यूनिट कर दिए उसने, मैंने एक दो तीन चार किया, चलो आगे चल के आ गया, मान, मान लीजिए ऐसे लिख दिया, ये बना लिया। तो ये, ये कौन सी स्ट्रेटजी है? चंकिंग है, एनकोडिंग है, एसिमिलेशन है, अडेप्टेशन है। पोलिंग जल्दी आ रही है, जल्दी से आंसर दीजिए, इजी है, एप्लीकेबल है, डिस्कशन की जरूरत नहीं है, तो ये बार-बार पूछा जा सकता है। ओ शाबाश, ओए शाबाश, ज्यादा जा रहे हैं, आ, आ, चंकिंग, चंकिंग के लिए ज्यादा जा रहे हैं अभी। Yes, right answer is chunking. Chunking का मतलब ही होता है, ये रहा चंकिंग, ये डिवाइड कर देना। अच्छा ये कहां से आया है सुन लीजिए, <clears throat> यहां पर लिखो कॉग्निटिव, कॉग्निटिव साइकोलॉजी से। आ, दूसरा शब्द एक कंस्ट्रक्टिविज्म है, दूसरा कॉग्निटिविज्म है, कॉग्निटिविज्म कॉग्निटिविज्म। कॉग्निटिविज्म क्या कहता है कि ब्रेन में इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग, ये इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग कैसे होती है, उस पर हमें जोर देना चाहिए। क्या होगा कि आप लार्ज नंबर ऑफ इंफॉर्मेशन ऐसी स्ट्रेटजी से अपने ब्रेन में स्टोर रख सकते हो, जैसे एक फ्रिज में आप बड़े ज्यादा ज्यादा एक बड़े स्टोर में चीजें स्टोर रख सकते हो, सेव रहेगी। तो ये स्ट्रेटजी से जो वीक बच्चे हैं जिनको एग्जाम में याद नहीं होता तो उनको याद करवाया जा सकता है। इन स्ट्रेटजीज को कहते हैं, यहाँ लिखने लगा हूं, यहाँ दूसरे में लिख दूं, यहाँ पर नहीं लिखूंगा। ये तीन चार क्वेश्चन बन रहे हैं, अगर नोट कर रहे हो ना तो आगे ये इंफॉर्मेशन आएगी काम। आ, ये रहा आपका नीमोनिक्स। देखिए है, ये इसके राइट स्पेलिंग हो गए। मैंने याद कैसे रखे, मैं भी बहुत कमजोर हूं, वीक हूं, मतलब देखिए नालायक सा, तो ये मैंने निमोनिक्स जैसे उच्चारण है वैसे लिख लिया। ये याद रखा कि यार पहले एम है वो मुझे डिस्टर्ब करता है। ये निमोनिक्स स्ट्रेटजीज होती हैं, इस पर अलग से क्लास लग सकती है अगर आप अपनी परफॉर्मेंस को इंप्रूव करना चाहते हो। तो चंकिंग इज राइट आंसर। जो एसिमिलेशन है, राजे पियाजे की, पियाजे की थ्योरी अभी पढ़नी है ना हमें, तो पियाजे की थ्योरी है उसमें से है, अडेप्टेशन पियाजे की थ्योरी में से है। आ, ये एक जो पियाजे की थ्योरी दो भागों में बांटी गई है, एक जो लर्निंग उसमें बताते हैं क्या है, और आगे जो चार स्टेजेस हैं, है ना, आ, चार स्टेजेस हैं। ज्यादा जोर हम इसी पर देते हैं कि चार स्टेजेस, लेकिन ये इंपॉर्टेंट पार्ट है जिसमें बताया गया है कि learning is construction of knowledge, और वो इस प्रोसेस से होती है अडेप्टेशन से। अडेप्टेशन में एक जो है स्कैमा, ये शब्द आप थोड़े सुन लोगे इसलिए कह रहा हूं, स्कैमा है, अगर पिछले स्कैमा से अगला स्कैमा मैच कर जाता है, ये स्कैमा से स्कैमा मैच कर गया, ये नहीं आपको समझ आ रहा, मुझे पता चल गया, इसको एसिमिलेशन बोलते हैं। तो ऐसी कोई भी बात नहीं है इसमें। तो, uh, which of the following form of learning should be emphasized most on school, ये नेक्स्ट क्वेश्चन है। uh, पिछला कोई रह तो नहीं गया, चल रहा है। एक्वायरिंग डिफरेंट स्किल्स, यहां पर देखिए डिफरेंट स्किल ने मुझे अट्रैक्ट किया, कंस्ट्रक्टिव कहता different skills learn and knowledge through interaction with surroundings. जब इंटरेक्शन विद सराउंडिंग कहा तो मुझे पियाजे याद आ गया। पियाजे कहता है कि बच्चा इतना एक्टिव है, लिटिल साइंटिस्ट कहता है, अगर ये क्वेश्चन है लिटिल साइंटिस्ट किसने कहा, पियाजे ने। एक्टिव है कि वो सराउंडिंग से इंटरेक्ट करता है। अभी मैंने जो एग्जांपल दी बॉल की, तो बॉल से इंटरेक्ट कर रहा है ना, इधर मोबाइल को मुँह में डाल रहा है, वो सराउंडिंग से इंटरेक्ट कर रहा है ना तो ये इंटरेक्शन उसका एक्सपीरियंस बन रहा है तो कहता है ये बहुत ज़रूरी है जो आप कंस्ट्रक्शन ऑफ़ नॉलेज मीनिंग बनाने हैं, जिसकी एग्जांपल अभी दी है, ये एग्जांपल पीछा नहीं छोड़ेगी, इतना इजी कर देंगी आपके कंस्ट्रक्शन ऑफ़ नॉलेज को समझने के लिए कि आप इजी बहुत ज़्यादा फील करोगे। तो ये है एक ऑप्शन कि ऐसे यार इंटरेक्शन करना चाहिए। दूसरा है कि रोट मेमोराइजेशन बिना समझे याद करते रहो। एक प्यासा कहाँ था, उसको प्यास लगी थी, उसने ये किया वगैरह वगैरह, जो हमारे सिस्टम में चलता है। पैसिव इमिटेशन किसी को देख के वैसा ही बिना सोचे बस कर लेना कि ऐसा करना है। टीचर को देखा, नमस्ते की है, नमस्ते करना है है ना? कहीं माथा टेका उसने टेका, मैं भी टेकूँगा। क्यों करना है? कभी नहीं पूछा। तो क्या ये चाहिए? क्रिटिकल थिंकिंग इसको बोलते हैं। क्रिटिकल थिंकिंग कमी है ये ये क्रिटिकल थिंकर नहीं है। अच्छा एक और है। Conditioning of behaviours through stimulus and response association ये बिहेवियरिज्म बिहेवियरिज्म का पार्ट है। जैसे ए फॉर एकदम आपके मन में कुछ आया? क्योंकि ए फॉर बोला तो इतनी रिपीट करवाया गया है कि आपके एरोप्लेन या एप्पल जो भी आ गया, ये था स्टिमुलस ये था स्टिमुलस ये साथ में जो है रिस्पांस आपने बोल दिया या लिख दिया एप्पल और ये है इसकी एसोसिएशन कि ये जुड़े हुए हैं आपके दिमाग में। तो इसमें से आ, कौन सा एम्फेसाइज मोस्ट करना चाहिए? करने तो चाहिए सबसे ज़्यादा किसको अहमियत देनी चाहिए? जल्दी से पोलिंग करेंगे जल्दी से पोलिंग करेंगे। आप हैरान हो गए लगभग 90 परसेंट क्वेश्चन जो आ रहे हैं कंस्ट्रक्शन ऑफ़ नॉलेज से आ रहे हैं। That is why special class में उसको आपको समझ लेना चाहिए क्योंकि कुछ वीडियो से समझा सकता हूँ। जवाब आ चुके हैं। 83 परसेंट कह रहे हैं acquiring different skills and knowledge through interaction इनके लिए वेरी गुड वेरी गुड ये वेरी गुड हो गया, है ना? अब मुझे ये बताओ, इनके लिए भी गुड है, पर ये ये बताएँ कि इन्होंने इसको चूज़ क्यों किया बेस्ट आंसर कोई अगर बताना चाहता, अगर गलती से आया है तो ठीक है, वैसे एक दो ही है, ज़्यादा नहीं है, आगे चलते हैं। नेक्स्ट इसको रब कर देते हैं और आगे चल रहे हैं। शाबाश। जब भी इंटरेक्शन विद सराउंडिंग आ रहा है स्किल्स डेवलप करनी है, उसको चूज़ करना है समझ के पर।
सर डी ऑप्शन भी तो सही है।
शाबाश कुड़िए, शाबाश। Rote memorisation of content
D sir D D.
हाँ हाँ सुनो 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 सुनो। वेरी गुड टाइम लगेगा पर। uh, शाबाश। uh, सही है। ये भी सही है ये भी सही है ये भी सही है। ये किसने कहा सही नहीं है? उन्होंने कहा है मोस्ट बेस्ट कौन सा है? आप ज़िंदगी ऐसे स्टिमुलस रिस्पॉन्स से गुजारना चाहते हो? आप किसी धर्म को अगर मानते हो, अगर आपने वो फ़िल्म देखी है, वो आमिर खान की फ़िल्म थी जहाँ वो धर्म के पर ही है, वो जब ब्लैक सा पहन लेती हैं तो वो कहते कि इसका पति मर गया। ऐसे यार फ़िल्म है
पीके है सर।
पीके, देखा? आ गया ना याद? आपने सोचकर कहा। मैंने क्या कहा किया अब? मैंने ये किया कि मैं हिंट दिए, एक हिंट, दूसरा हिंट, तीसरा हिंट, आपने मेमोरी से निकाल लिया। हुआ ना? मैंने एग्जैक्ट नहीं बताया, आपने फंक्शनिंग शुरू कर दी और आपकी फंक्शनिंग उसका रिज़ल्ट आ गया। एक काम है ऐसे सोच के हो रहा है, हिंट दे के हो रहा है। Which of the following set exemplify the social constructivist लो जी, सीधा क्वेश्चन आ गया सोशल कंस्ट्रक्टिविस्ट में से। सोशल कंस्ट्रक्टिविस्ट, जब भी सोशल कंस्ट्रक्टिविस्ट आए तो आपने किसको याद करना है? यहाँ लिख रहा हूँ क्योंकि ऐसा कोई और क्वेश्चन आ सकता है। वाइगोत्स्की, वाइगोत्स्की, दूसरा आपने किसको याद करना है? जॉन डेवी को। डेवी ये अमेरिकन थे, प्रैग्मेटिस्ट थे, और जॉन डेवी प्रोग्रेसिव एजुकेशन के पापा भी इसको बोल सकते हैं। और वाइगोत्स्की रशियन थे, और इन्होंने, इनकी जल्दी डेथ हो गई तो इन्होंने socio cultural theory of cognitive development दी है। इसने पीछा नहीं छोड़ना, मेरे लिए तो बेस्ट थ्योरी है। अच्छा ध्यान से अब देखना, ये थोड़ा डिफिकल्ट क्वेश्चन है कि सोशल कंस्ट्रक्टिविज्म, जब राजेश सोशल कंस्ट्रक्टिविज्म आया, आप ये एकदम अंडरलाइन करके ये देखो कि यार कम से कम दो बच्चों को इंटरेक्ट करने के लिए क्लास में या कहीं भी अलाउ किया जाएगा। सोशल का मतलब ही इंटरेक्शन है, रिलेशन है। अगर टीचर नहीं करता, जिस ऑप्शन में इंटरेक्शन अलाउ नहीं है उसको डिलीट करने की कोशिश करना, ठीक। तो सलमा यूजेस फ्लैश कार्ड, ऐसे कुछ दिखाए, इमेज यहाँ बनी है फ्लैश कार्ड, बेटा ये देखिए, ये ऐसा ऐसा ट्री की पिक्चर है। To student to learn new words and reward, reward किसका है? बिहेवियरिज्म का है। रिवार्ड जहाँ भी आया बिहेवियरिज्म, वो Thorndike, Skinner, Pavlov, then then reward with candy, जिसने सही वर्ड याद कर लिया उसको एक टॉफी दे, कैंडी दे दी। आ, आ, तो यहाँ पर इंटरेक्शन की बात हुई, ये आपने सोचना है, ये आपने सोचना है। दो बच्चों के इंटरेक्शन की बात हुई कि आपस में डिस्कस करने फिर नया कुछ सोचना है। Pramati has her student choose from variety of books to read and those students who read a particular book and made to discuss the book on regular basis. Book खुद चूज कर रहे हैं, देखा अपॉर्चुनिटी दी, टीचर ने चूज करके नहीं इंपोज कर दी, यही पढ़नी है, ऐसे ही पढ़नी है, ठीक। तो दूसरा है डिस्कस करना, डिस्कस करने में इंटरेक्शन हो रहा है यार। अच्छा तीसरा, Arundhati emphasize the importance of using contextual material, मैंने अंडरलाइन कर लिया कंटेक्सचुअल मटेरियल, मुझे एकदम कंस्ट्रक्टिविज्म याद आया, to help to determine the meaning of new word. Okay, Rekha has her student to write each word They miss on spelling test five times to help them remember remember मुझे फिर ले गया कि ये वीक है रिमेम्बरिंग करने के लिए थोड़ी हमें ज़्यादा करना है, ये मुझे डिस्करेज कर रहा है। अब आपने देखना है पहला, दूसरा, तीसरा या चौथा चूज़ कर लीजिए पहले। पहले में फ्लैश कार्ड दिखा के जिसने ठीक वर्ड याद कर लिया, ये लो कैंडी इसको कहा कि यार ये बुक लो, बाद में आपस में यार डिस्कस करो। तीसरा कि एक कंटेक्सचुअल जो है मटेरियल दिया गया कि न्यू वर्ड्स जो है डिटरमाइन करने हैं। अगला है कि वो स्पेलिंग जो एक तरह का स्पेलिंग टेस्ट लेना है, ये बात है कि जो वर्ड्स को रिमेम्बर करवाने के लिए लैंग्वेज टीचिंग में। अब बताइए कौन सा चूज़ कर रहे हो? एक, दो, तीन, चार। यहाँ पर ऑप्शन आपके पास है पहला और चौथा, पहला और तीसरा, दूसरा और तीसरा, और फ़र्स्ट एंड सेकंड। सोच लीजिए। शाबाश, पोलिंग आ रही है अब। जल्दी से खत्म करना है, छह क्वेश्चन रह गए हैं, पाँच। हो गया? ओ माय गॉड, यस, जल्दी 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 जल्दी, नहीं टाइम दूँगा भाई, बहुत हो रहा है, दैट्स ऑल। टाइम दो। क्या सोच रहे हो? ए, ये सोच रहे हैं सी वाला, दूसरा और तीसरा। आ, देखिए जो ये था ये तो हंड्रेड परसेंट डिस्कशन जब आई सोशल से मिल गया, मैंने हिंट दिया था, इसको कैसे छोड़ सकते हो। अब ये आपको प्रॉब्लम कर रहा है क्योंकि emphasize the importance of using contextual media to help determine meaning. ये सच में कह रहा हूं, सच में कह रहा हूं, ये सोशल कंस्ट्रक्टिविज्म नहीं है, ये कंस्ट्रक्टिविज्म है, लेकिन आपके पास ऑप्शन नहीं बच रही। कंस्ट्रक्टिविज्म में दो जा रहे हैं, ये और ये, ठीक, एक चुनने की आपको अनुमति नहीं है। इट मींस MCQ जिसने बनाया है उसे कंस्ट्रक्टिविज्म और सोशल कंस्ट्रक्शन में, सॉरी कहना नहीं चाहिए, थोड़ा सा भेद नहीं पता। दैट इज वाई हम दोनों को इनको चूज कर रहे हैं, दूसरा तीसरा कहीं है, दूसरा और तीसरा है। सी इज राइट आंसर, बहुतों ने ये चुना है, शाबाश। आगे चलते हैं, आ, अब ज्यादा तेजी से चलूंगा। नेक्स्ट है, as a teacher how can you facilitate problem solving ability to your students? Generating the fear. देखिए क्या आप नेगेटिव चीज को यूज करेंगे? नेगेटिव इमोशन को नहीं यूज करना टीचिंग एप्टीट्यूड में, ये फंडामेंटल रहा है। नेगेटिव इमोशन ऑलवेज डिस्करेज, गुस्से से, जेलसी से, फियर्स को ऐसे नहीं। एनकरेजिंग दे फिक्स्ड, क्या फिक्स्ड के वैरायटी, वेराइटी अभी बात की, different kind of activity, way of problem solving, ये भी वो देखिए आप जल्दी से आंसर देना है। Encouraging the use of analysis, मुझे ये अच्छा लगा थोड़ा कि एनालिसिस थोड़ा करना, इनसे बेटर लगा। Emphasizing on the use of passive memorization, memorization से प्रॉब्लम सॉल्व होगी कि डिफरेंट डिफरेंट चीजें के बारे में सोच के जो प्रॉब्लम सॉल्व होगी। जल्दी से बताइए, डिस्प्ले कर दीजिए। यस यस यस, Yes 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 answer दे दिया? सभी का? ये सभी का सी आ गया। वाओ सी एनकरेजिंग एनालिसिस ये बता दूँ, ये कहाँ से इसका बेस क्या है? अगर सोचना है ब्लूम को नहीं भूलना प्लीज़ ब्लूम की टेक्सोनमी को नहीं छोड़ सकते आप। उसमें फंडामेंटल ये है कि जो हॉट्स होते हैं H O T S H O T S higher order thinking skills अगर पूछा जाए, इसमें से क्वेश्चन पूछे जाएँगे, ये मिनिमम ज़्यादा, ये चार जो है हॉट्स में पक्का शामिल की जाती है। हायर ऑर्डर थिंकिंग स्किल को जो है कंस्ट्रक्टिविज्म प्रमोट करता है, फिर कंस्ट्रक्टिविज्म आ गया। यहीं तक पढ़ाऊँगा क्योंकि टाइम कम है, फिर इसके बारे में चर्चा करेंगे। वापस चलते हैं, कहाँ जाना था मैंने? यहाँ जाना था। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following will result in facilitating meaningful learning high meaningful learning जो लाइफ में काम आएगी, आपकी सॉल्व करेगी प्रॉब्लम है ना? जैसे प्रैग्मेटिज्म प्रोग्रेसिव एजुकेशन कहते हैं। अच्छा कैसे करेंगे? नंबर एक, क्या प्रमोटिंग डी कंटेक्ट हमने कंटेक्स्ट याद किया था, इसने डी लिख दिया, उल्टा कंटेक्चुअलाइजेशन मतलब असली सिचुएशन में बच्चे को नहीं लेके जाएँगे। हाँ, दूसरा एनकरेजिंग मल्टीपल वे हाँ सहारा सांस आ गई कि डिफरेंट वेज उठाए जाएँगे। Of working at a problem encouraging rote memory फिर आ गया, फिर आ गया रोट मेमोरी याद करो याद करो याद करो। Copying answer written by teacher ये बने रहो। इसमें से राइट आंसर जल्दी डिस्प्ले कर दीजिए टाइम नहीं है, ज़्यादा देखूँगा भी नहीं, मैं इवेलुएट भी नहीं करूँगा, कौन सा राइट आंसर है ये बताना है। ये आसान है। आ गया आंसर ये आंसर है। शाबाश 90 परसेंट ने बी को चूज़ किया है। एनकरेज कर रहे हैं मल्टीपल वे क्या सेंट्रल आइडिया राजा इतनी बार इतनी बार हमने कहा कि multiple way multiple way constructivism कह रहा है ना? दैट इज़ वाई इसको नहीं छोड़ना, ये राइट आंसर है। जिसने सोचा है वो फिर से सोचे। अच्छा student are likely to experience the emotion of dash when they attribute internal factor to explain their success simple है। आपके मार्क्स सबसे ज़्यादा आए तो आपको कहा कि एक्सप्लेन कीजिए बेटा, क्लास के आगे आओ। ईशान, आपने बड़ी अच्छी जो पेंटिंग की है, आके एक्सप्लेन करो। अब उसके मन में कौन सा इमोशन आएगा? शर्म महसूस करेगा, गुस्सा, प्राइड या एंजाइटी? जल्दी से आंसर, जल्दी। <clears throat> इसको तो ये इजीएस्ट क्वेश्चन अब तक का, इसमें कोई टाइम नहीं लगाऊँगा। यस, आंसर आ गए। ए शेम फील करेगा वो बच्चा, गुस्सा आएगा, यार मुझे कह दिया कि मान महसूस करेगा। एक हिंट बताने लगा हूँ, इसको अप्लाई करना जब रीजनिंग खत्म हो जाए। एक मैंने लॉन्ग टेल बताई थी, अब ये बताने लगा हूँ।
सी आंसर है राइट आंसर 82 का। इस स्टेम को उड़ा दो और मुझे ये दिखा दो। एक बात याद रखना। आप देखना कि शेम नेगेटिव इमोशन मैंने दे, देखा। Emotion E for emotion anger negative emotion anxiety negative emotion मैंने स्टेम पढ़ी ही नहीं है। उसके बाद देखा कि प्राइड इसमें से ऑड है सिर्फ़ वो पॉजिटिव इमोशन है। कोई भी इस, ये इसकी स्टेम हो उसका राइट आंसर यही होना है। देखो ऐसे क्वेश्चन भी बनते हैं बिना सोचे आप आंसर देने के लिए कह रहे हो। तो ये कंस्ट्रक्शन ऑफ़ नॉलेज की तरफ़ हमें टेस्ट लेके जाएँगे ये अलग से बात है। हमारे इंडियन एजुकेशन सिस्टम की बात है आ, लेकिन ये आ, अच्छी बात नहीं है। नेक्स्ट चलते हैं। आ, ये हो गया सताइस। Okay at primary level of education use of multi sensory approach के आँख को भी यूज़ करना है जीभ को भी टच को भी है ना कानों को भी पाँच ज्ञान इंद्रियाँ सेंसेस है ना मैक्सिमम को यूज़ करना किसी टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में। इससे क्या होगा? It makes the learning more effective it gives the opportunity to exclude certain children from edu किसी को निकाल दो। जब एक्सक्लूड किसी बच्चे को करते हो ना, ये भी, ये वर्ड भी नेगेटिव है हमेशा के लिए। फिर इंक्लूसिव एजुकेशन कहाँ गई? वेलकम टू ऑल है ना? ये गया डिलीट हो गया। और it saves a lot of instruction time of teacher हम, हमारा पर्पज ये होना चाहिए कि हमने सेव करनी है जो टाइम सेव करना है। इट यील्ड डोसेलिटी आज्ञाकारी बच्चे बनेंगे, विनम्र और आज्ञाकारी बच्चे बनेंगे। मल्टी सेंसरी अप्रोच से। जब तारे जमीन पर ईशान को आमिर खान साहब पढ़ाते हैं तो वो कभी उसके शायद यहाँ पर लिखते हैं, पता नहीं स्किन पर यहाँ पर लिखते हैं, स्किन का यूज़ कर लिया, उसको कहते हैं आँखें बंद करके मिट्टी में लिखो, है ना, कुछ सुनाते हैं, ऑडियो यहाँ लगा, मल्टी सेंसरी अप्रोच, उसको याद कर लेना। क्या होगा उससे? देना है आंसर, दे दीजिए, मैं टाइम नहीं दूँगा, डिस्प्ले कर दीजिए आप। <clears throat> यस, नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, यस, ए ए दे रहे हैं आप, राइट आंसर है एक, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। डी, विनम्रता, इससे विनम्रता नहीं आएगी, इससे हम जब ज्ञान इंद्रियों को यूज ज्यादा को कर रहे हैं तो ज्ञान अंदर जल्दी जाएगा, तो ज्ञान ज्यादा अंदर गया तो इफेक्टिव टीचिंग हो गई। वो विनम्रता वैल्यू वाली कोई बात नहीं है इसमें। Dash view of learning explain that tangible intensive reward, अभी बता के आया हूँ किस थ्योरी ने रिवार्ड यूज करने को कहा था। Motivate children for learning, humanistic, ये जब आए मैस्लो की हरारकी को याद करना है, मैस एल ओ डब्ल्यू मैस्लो की hierarchy, behaviourism, Skinner, Thorndike, Pavlov, Skin S K I N N E R, okay, cognitive, Gestalt जहां कोहलर, स्टर्नबर्ग और सोशो कल्चरल वाइगोत्स्की। अभी ये थ्योरी नहीं ना पढ़ी, अब बताओ जल्दी से आंसर दे दो। और ये यहाँ पर हमारे जो है इंटरेक्शन खत्म होता है कि किसने कहा था कि इंसेंटिव्स एंड रिवार्ड्स, कैंडी दे देनी, टॉफी दे देनी, कोई अच्छा रिस्पॉन्स दिया है, किसने कहा था, किस इज्म ने कहा था? फिफ्टी सेवन के रिवार्ड। ये पता कौन सी थ्योरी है? ये वाली है stimulus and response, response and stimulus. अच्छा रिस्पॉन्स दिया, स्किनर की ये थ्योरी है, आर एस, एस आर पावलोव की है। रिस्पॉन्स दिया आपने बहुत अच्छा, मैंने भी कहा, कहता हूं ना बेटा शाबाश शाबाश, मैं बिहेवियरिज्म को अप्लाई करता हूं, स्किनर को अप्लाई करता हूं। तो ये आपने रिस्पॉन्स दिया, मैंने स्टिमुलस क्या दिया, शाबाश, आशीर्वाद, टॉफी, है ना, वेरी गुड, यहां भी लिखा था। तो ये बिहेवियरिज्म है राजे।